आज बनाते हैं बोगडी का अचार कैसे बनाती हूँ अगर मेरा रेशीपी अचा लगे फ्रेंट्स तो लाइक किजिए कमेंट किजिए या शेर किजिए नाइब लिवर से मेरे चैनल में तो प्लीज सब्सक्राइब करना मत बुलिए आपका साथ ही मुझे आगे पढ़ाएग मुझे सपोर्ट किजिए फ्रेंट्स तो चलिए शुरुवात किया जाए भोगडी का अचार यह रहे बगोडी फ्रेंज, यह तो बोरोई भी बोला जाता है, देखिए, यह सुखा हुआ ही मैं खरीदी थी, आपका हुआ खरीद के भी सुखा ले सकते हैं, तो बजर में ऐसा अबलमन मिलता है, तो ऐसे ही मैं खरीद के लाई हूँ, अब इसका बनाऊगी मीठा अचार, तो इसके लिए मैं ली हूँ गुड़ और थोरा सा चिनी भी एट करूँगी, या तो आपके पास जो रसगुले का रस रहता है उससे भी बनता है, तो मैं वह भी थोरा सा एट करूँगी मेरे पास है, या तो स्रिप गुड़ से भी बना सकते है, तो मेरा कढ़ाई गरम हो किलाल मिर्च है और दो तेज पत्ते और एक टी स्पून पाच फोरा तो यह तरका चटक रहे हैं देखिए चटकने के बाद मैं एट करूगी जो बोगडी मैंने अच्छी तर से धूल के रखे हैं देखिए तो इसी को एट कर दूगी को डीट के लिए जादा बेलेट की थोरा चलाऊंगी पचास गुर्ड को तो इसे गुर्ड करते रहे हैं और यही मेरे पास थोरा रस्पिल्ला का रस है आप इसको भी एट कर दे रहे हैं थोरा जादा मिठा हने के लिए अगर आप मीठा थोड़ा कम खाते हों होंगे फ्रेंड थोड़ा कमी मीठा एट करिएगा तो अब इसको थोड़ा सा चला के मैं ऐसे ही छोड़ दूगी ढखके 10 मिर तक पकने के लिए 10 से 5 मिर तक ज्यादा टाइम भी नहीं लगता है एचार बनाने में और थोड़ा सा धनिय तो इधर मेरा बोगडी में उबाग आ चुका है फ्रेंड देखिए तो यह उल्मुष्ट बनी गया है अब इधर मैं धनिया थोड़ा भून गहीं हूं उसमें उपर से चिलखने के लिए धनिया और सों तो अभी धनिया और थोड़ा भूनाएंगे इसके बाद मैं सौस थो तो धनिया मेरा भूना चुके है फ्रेंड्स अब मैं भूनाओंगी थोड़ी सी स्ऊंफ यह सॉंफ, ज्यादा नहीं लगता है फ्रेंड्स एक टीस्पून ली हूं फॉफ और टू टीस्पून ली हूँ धनिया थो देखिए बिना थोड़ी मेरा भूनाओंगे इनको मिक्स तो थोड़ा सा मसाला इसलिए ज्यादा मीही नहीं पीसाया है अब मैं इस बोगडी का चाय में एट करूंगी उसके बाद दयार हो जाएगा मेरा बोगडी का अचाय तो मैं इसमें थोड़ी सी पानी एट कर दे रहे हूं पानी थोड़ा से एट करने से थोड़ा पकड़ता नहीं है लस नहीं धरलेता एक दम से तो नहीं तो एक में एक चिपक जाता है वैसे थोड़ा पानी नहीं एट करने से एक्चुली मैं जैसे बनाती हूं फ्रेंज उसे ही प्रेजन करती हूं उसे ही आप लोग साथ शेयर करत पुलियो ओंगे तो भी ऐसे बनाएगा तो बन गई मेरा खटा मिथ्ठा अचार अब यह है ख़ाएगा मेरा रेसीपी अगर अच्छा लगे तो लाइक किजिए है कोमेंत किजिएगा जाज़ शेयर किजिए नया भी और से मेरा चैनल में तो प्लीज स्सक्राइब करना मत बु अबबबाई. इतार मेरा बुथू आ अबढ़ा है, बुथू।